हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आपने स्टॉक मार्केट में देखा ही होगा कि रेगुलर बेसिस पे हमें इवेंट्स देखने को मिलते हैं जिसका मार्केट पे शॉर्ट टर्म के लिए अच्छा खासा इम्पैक्ट पड़ता है। यहाँ पे आप एग्जांपल देख सकते हैं, टाटा स्टील, हमने इसका चार्ट लिया और देख सकते हैं आज यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट हुआ है वन इस टू टेन के रेशियो में। पहले इसका जो प्राइस चल रहा था वो 970 से 980 के प्राइस पे चल रहा था। आफ्टर स्टॉक स्प्लिट इसका प्राइस जो अभी ट्रेड कर रहा है लगभग 98 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। तो इस तरह के और भी बहुत सारे इवेंट आते हैं, बहुत सारे कंपनी के स्टॉक स्प्लिट होते हैं, बोनस इशू होते हैं, तो उन सब के बेसिस पे हम कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, यानी ये सारा जो इवेंट आता है जिस पे मार्केट पे शॉर्ट टर्म के लिए इम्पैक्ट पड़ता है, तो उससे हम क्या फ़ायदा उठा सकते हैं, और अगर हम फ़ायदा उठा सकते हैं तो कैसे, क्या हम उससे प्रॉफिट बना सकते हैं, बना सकते हैं तो कैसे, इसके ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए सीखते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका टाटा स्टील का आवरली चार्ट है। अब आज यानी 28 जुलाई 2022 को जो यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट हुआ है वन इस टू टेन के रेशियो में, तो क्या अनाउंसमेंट आज ही हुआ है? नहीं, अनाउंसमेंट आज नहीं हुआ, अनाउंसमेंट बहुत पहले हो गया था और उससे भी पहले ये न्यूज़ में आ गया था। तो हम देखते हैं कि किस डेट को ये न्यूज़ में आया और फिर जब हमें इसके बारे में इंफॉर्मेशन लगा है तो उसके बाद हम इसके बेसिस पे कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, कैसे प्रॉफिट बना सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम न्यूज़ को देखते हैं कि किस दिन ये न्यूज़ में आया था। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो इसके बारे में न्यूज़ आया था वो आया था आपका 18 अप्रैल 2022 को न्यूज़ आ गया था। न्यूज़ क्या था कि टाटा स्टील क्या करने वाला है, स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर सकता है। कौन से डेट को? थर्ड ऑफ मे को ये स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर सकता है। और उस टाइम जो इसका प्राइस चल रहा था, प्राइस आपका 1335 के करीब चल रहा था और उस दिन ढाई परसेंट ऊपर गया था और 1350 के करीब ये क्लोज दिया था। ये नहीं, 18 अप्रैल को ही ये न्यूज़ में आ गया था कि थर्ड मे को टाटा अप्रैल क्या कर सकता है, अपने बोर्ड मीटिंग्स में स्टॉक स्प्लिट अनाउंसमेंट कर सकता है। अब हमारे पास ये इन्फॉर्मेशन तो आ गया और हमारे साथ साथ ये इन्फॉर्मेशन और भी कई लोगों के पास होगा, तो क्या लोग इस इंफॉर्मेशन से फ़ायदा उठा सकते हैं? इससे भी फ़ायदा उठाया जा सकता है, कैसे वो अब आपको समझना। और यहाँ पे मैं आपको आज के डेट का लाइव एग्जांपल भी बताने जा रहा हूँ, जहाँ पे अभी रिसेंट में आज के डेट के अकॉर्डिंग अनाउंसमेंट होने जा रहा है, तो वो भी बताऊंगा। सबसे पहले जो प्रीवियस एग्जांपल है टाटा स्टील का, वो यहाँ पे हम कंसीडर करते हैं, इसको हम देख लेते हैं। तो चलिए वापस से हम टाटा स्टील के चार्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे अब हम वापस से टाटा स्टील के चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे अब हम टाटा स्टील के डेली चार्ट पे आ रहे हैं। हमने न्यूज़ कब देखा था? न्यूज़ जो आया था वो आया था 18 अप्रैल को। तो 18 अप्रैल का डेट की अगर हम बात करें तो ये आपका 18 अप्रैल का डेट देख सकते हैं, ये आपका 18 अप्रैल का डेट। इस दिन प्राइस चल रहा था आपका लगभग थर्टीन सिक्सटी के करीब। तो इस दिन मुझे कुछ नहीं करना, मुझे इंतजार करना है किस डेट का, थर्ड ऑफ मे के करीब के डेट का। उससे एक दिन पहले हम पोजीशंस लेंगे, तो हमें सेकेंड मे का इंतजार है। और सेकेंड मे का डेट देख सकते हैं, ये वाला है आपका सेकेंड मे का डेट, यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ, सेकेंड मे ऑफ मे है। तो यहाँ पे क्लोजिंग के टाइम पे हम क्या करेंगे, पोजीशंस लेंगे, और कौन सा पोजीशंस लेंगे वो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। और ये जो क्लोजिंग दिया आपका लगभग आपका थर्टीन हंड्रेड के करीब क्लोजिंग दिया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, थर्टीन हंड्रेड स्ट्राइक प्राइस का कॉल ऑप्शंस बाई करेंगे और at the same time thirteen hundred strike price का पुट ऑप्शंस भी हम बाई करेंगे। ये हमारा ट्रेड सेटअप हो जाएगा, क्योंकि वहां पे मुझे पता नहीं है कि मार्केट इसके बाद कैसा रिएक्ट करेगा। हो सकता है ऊपर भी चले जाए, हो सकता है नीचे भी चले जाए, लेकिन इतना हम श्योर है कि मार्केट में वॉलेटिलिटी आएगा और उस वॉलेटिलिटी का हमें फायदा उठाना है। तो अब देखिए उसके नेक्स्ट डे क्या हुआ, प्राइस आपका यहाँ से कहाँ तक गया, जो हाई टच किया वो लगभग थर्टीन थर्टी का हाई टच किया और लो टच किया ट्वेल्व फिफ्टी फोर का, यानी लगभग यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड मूव दिखाया है तीन परसेंट का और at the same time down side move भी दिखाया है तीन परसेंट का। तो अगर आप इंट्राडे में ट्रेड करना चाहते हैं या फिर बीटीएसटी ट्रेड लेना चाहते हैं तो अगले दिन भी आप इस ट्रेड से प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि इस ट्रेड के बाद अगर दो परसेंट से ज़्यादा का मूव दिखा दिया तो आपको वहां पे डेफिनेटली प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ से छोटा मोटा प्रॉफिट आप उसके नेक्स्ट डे ही कर सकते थे। लेकिन मैंने आपको क्या बताया, ये जो इवेंट है इसका इंपैक्ट हमें शॉर्ट टर्म देखने को मिलता है, सिर्फ एक दिन में इसका इंपैक्ट खत्म नहीं होता है। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका गिरना शुरू हुआ है और ऑल द वे जो प्राइस गिरा है वो कहाँ तक गिरा है, वन थाउजेंड के लेवल तक गिरा है और हम थर्टीन हंड्रेड के कॉल और पुट ऑप्शन दोनों को बाई कर रखा है। तो इसको अगर हम बाई करके रखते इस मंथ के लास्ट तक, यानी लगभग आपका ट्वेंटी फिफ्थ मई तक, तो क्या होता, जो हमारा पुट ऑप्शंस है वो हमें ज़बरदस्त प्रॉफिट देता, हमारा कॉल ऑप्शंस वाला जीरो जरूर हो जाता है, लेकिन पुट ऑप्शंस हमें ज़बरदस्त प्रॉफिट देता। और ओवरऑल अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो लगभग आपका यहाँ पे three times to five times का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाता। हम परसेंटेज में बात नहीं कर रहे, परसेंटेज की अगर हम बात करें तो लगभग आपका three hundred percent to five hundred percent जो भी कैपिटल आपने इन्वेस्ट किया उस पर प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिख जाता। तो ये होता है इवेंट बेस्ड ट्रेडिंग करने का नतीजा, जिसके बेसिस पे आप यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये तो हो गया पास्ट का। अब मैं यहाँ पे आपको जो करंट एग्जांपल है, जो रिसेंट एग्जांपल है, उसको मैं आपको इसी तरीके से एक्सप्लेन करता हूँ। और रिसेंट एग्जांपल जो हमारा है वो है आपका बजाज फिनसर्व का। अब यहाँ पे, यहाँ पे भी न्यूज आया था, कब आया था, चार्ट को थोड़ा सा मैं एडजस्ट कर लेता हूँ, दो दिन पहले, यानी आपको इस डेट को न्यूज आया था और डेट है आपका 26 जुलाई को। यहाँ पे न्यूज आया था कि बजाज फिनसर्व भी अपना STOCK SPLIT कर सकता है वन इस टू टेन के रेशियो में, या फिर इसी तरह का STOCK SPLIT हमें बजाज फिनसर्व में भी देखने को मिल सकता है। तो हम क्या करेंगे आज के डेट के अकॉर्डिंग, यानी ये जो अनाउंसमेंट होने जा रहा है 28 जुलाई को होगा, अभी तक अनाउंसमेंट नहीं हुआ है। आप टाइम देख सकते हैं अभी आपका 11:23 हो रहा है, तो अभी तक ऐसा कोई न्यूज़ नहीं आया, लेकिन आ सकता है। तो इस डेट के लिए हम पहले से तैयार रहेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम एक दिन पहले ही यानी इस डेट के क्लोजिंग के करीब ही हम क्या करते हैं, कॉल और पुट ऑप्शंस दोनों बाई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें क्लोजिंग कहाँ पे देखने को मिला है, तो अगर हम यहाँ पे क्लोजिंग की बात करें तो ये क्लोजिंग दिया है लगभग आपका 13,300 के करीब। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, thirteen thousand three hundred, thirteen thousand three hundred के आसपास वाला जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा उसका कॉल और पुट ऑप्शंस दोनों बाई करेंगे। तो इसके नियरेस्ट स्ट्राइक प्राइस है आपका 13,250। तो 13,250 का सबसे पहले यहाँ पे हम कॉल ऑप्शंस बाई करेंगे, एट द सेम टाइम यहाँ पे हम इसका पुट ऑप्शंस भी बाई करना प्रेफर करेंगे। ये चीज़ यहाँ पे आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे दिखाता हूँ कि आज मार्केट आपका ऑल द वे कहाँ गया, 13,250 के लेवल से इंक्रीज करके प्राइस ऊपर गया है और आज ही लगभग आपका 7% का अपसाइड मूव दिखाया और ये आपका गया है 14,380 के करीब अभी आपका ट्रेड कर रहा है, यानी लगभग 7% का अपसाइड मूव दिखा दिया है। तो अब हम ऑप्शन चेन पे लेके चलते हैं और यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि जो कल इस पार्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का क्या हाल था और आज इस पार्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के कॉल और पुट ऑप्शंस का क्या हाल है। तो यहाँ पे अब हम देख सकते हैं बजाज फिनसर्व के ऑप्शन चेन पे आ गए। अब यहाँ पे देख लीजिए एट द मनी के आसपास अगर आप देखेंगे तो कितना रहता है लगभग आपका ट्वेल्व हंड्रेड के आसपास क्या रहता है, 11 से 1200 के आसपास स्ट्राइक प्राइस का प्रीमियम रहता है कॉल पुट दोनों को अगर हम ऐड कर दे तो ऑन एन एवरेज आपका 1200 के आसपास रहता है। तो यहाँ पे जो हमने प्रीमियम बाई किया था वो 1200 का प्रीमियम हमने बाई किया था कल। उसके बाद अभी अगर आप देख ले 13,250 के लेवल पे क्या हाल है, इधर है आपका 1400 और इधर है आपका 200, यानी 1400 प्लस 200 कितना हो गया आपका, हो गया 1600 के करीब, माइनस 1200 यानी 400 पॉइंट का यहाँ पे मुझे श्योर शॉट प्रॉफिट मिल गया। और इसका लॉट साइज कितना, अगर आप इसके लॉट साइज को देखो तो लॉट साइज है आपका 50 का, तो टोटल प्रॉफिट मुझे कितना मिला 20,000 का टोटल प्रॉफिट यहाँ पे मुझे मिला है। और वो भी कितने दिनों में, सिर्फ आपका 1 से 2 दिनों में प्रॉफिट मिला। किसके बेसिस पे हमने ट्रेडिंग किया, हमने इवेंट के बेसिस पे ट्रेडिंग किया है ऑप्शंस में। तो इस तरीके से आप कोई भी इवेंट जो आता है उसके बेसिस पे आप यहाँ पे ऑप्शंस में ट्रेड कर सकते हो। हमें क्या फ़ायदा उठाना, हमें सिर्फ जो वॉलेटिलिटी आता है उस वॉलेटिलिटी का फ़ायदा उठाना है और जब इवेंट आने वाला उससे एक दिन पहले हमें एंट्री लेना है।
तो इस तरीके से हमने दो एग्जांपल बताया, टाटा स्टील और अभी जो रिसेंट एग्जांपल है आपका बजाज फिनसर्व का, इसके बेसिस पे बता दिया कि कैसे आप इवेंट को ध्यान में रखते हुए ऑप्शंस में ट्रेड करके प्रॉफिट बना सकते हैं। सो, उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट सिंपल सा क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।